अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खुश होंगे और अपने अपने घरों में आबाद होंगे। आज की जो ये वीडियो है ये हमारी आउटिंग के हवाले से है। हम लोग वीकेंड कैसे इंजॉय करते हैं यहाँ पे रह के आप लोगों के साथ मैं शेयर करूँगी अपना पूरा वीकेंड रूटीन। जितनी भी आज सऊदी अरेबिया में इनकी फाउंडेशन डेज़ की छुट्टियाँ थी, दो तीन दिन जो रही हैं उसमें हमने क्या क्या किया और कहाँ कहाँ गए, मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी कि यहाँ पे छुट्टियों पे हम लोग क्या करते हैं घर में। पाकिस्तान में अगर कोई छुट्टी आ जाए तो बहुत ही ज़्यादा आपके फैमिलीज़ वाले हो जाते हैं, आ जाते हैं, कहीं इधर उधर चले जाते हैं और वहाँ पे तो छुट्टी का पता ही नहीं चलता। यहाँ पे तो सिर्फ यही तरह की इंजॉयमेंट होती है कि आप अपने फ्रेंड्स के को इनवाइट कर लो या घर पे कर लो या कहीं बाहर halfmoon beach पे चले जाओ, beach पे चले जाओ, बस यही कुछ ही था। तो जी यहाँ पे हम लोगों ने अपने एक get together रखा कि चले half moon halfmoon beach पे मिलते हैं। तो हम लोग अपने फैमिली, एक, एक और हमारे साथ फैमिली थी, तो हम लोगों ने फिर प्लान बना लिया कि वहाँ पे चलते हैं। तो जी ये थर्सडे नाइट, बल्कि नाइट नहीं थी, डे ही था, और मैंने घर में दही भल्ले बना लिए थे। चाहे भल्लियाँ बाज़ार की थी, फुल्कियाँ कह लो, भल्लियाँ कह लो, जो भल्ले थे ना ये मैंने घर में बनाए थे। आ, मुझे अपने हाथ के बनाए हुए भल्ले बहुत ही मज़े के लगते हैं और मैं घर में ही भल्ले बनाती हूँ। तो ये है कि मूंग की दाल को भिगो लो रात सारी और एक लहसुन डाल के और थोड़ा सा ज़ीरा डाल के इसको अच्छे से ग्राइंड कर लो और इसको अच्छे से फेंट के तो गरम गरम ऑयल में हल्की आंच में ना इसको पका लो। इतने अच्छे और इतने फूल, मतलब अच्छे खासे फूले फूले बनते हैं। मैं आगे दिखाऊंगी आपको कि देखो कितने अच्छे सॉफ्ट और फूल रहे हैं और अच्छे से अंदर से कुक भी हो जाते हैं। लाइट गोल्डन सा कलर आपने इसको करना है, हल्की आंच पे इसको आपने पकाना है पंद्रह से बीस मिनट तक। बहुत अच्छे आपके भल्ले घर में ही तैयार हो जाते हैं। और मैं तो इसी तरह घर में ही भल्ले बनाती हूँ। रमज़ान में भी मैं काफ़ी ज़्यादा बना के और इसको फ्रीज़ कर लेती हूँ, जब निकाल लो पानी में डाल लो और इतने अच्छे सॉफ्ट हो जाते हैं और इतना अच्छा टेस्ट होता है, बिल्कुल स्मेल नहीं आती है और बहुत ही मज़े के बनते हैं। और यहाँ पे ये इतने ज़्यादा क्रिस्पी लग रहे थे कि जैसे पता नहीं बहुत ज़्यादा अकड़ गया, लेकिन ऐसा नहीं है। जब इसे आप पानी में डिप करोगे, बल्कि ये कुछ ही मिनट में जितना भल्लियाँ टाइम लेती हैं आपको सोक होने में, सॉफ्ट होने में, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। ये बहुत जल्दी ही सिर्फ दो तीन मिनट में अच्छे से सॉफ्ट हो जाते हैं और आप इसको यूज़ कर सकते हैं। इवन ये भल्लियाँ मैंने बहुत पहले की भिगोई हुई थी, तो ये अभी भी थोड़ा बहुत इसमें कमी पेशी थी, इतनी अच्छे से ये नहीं फूली थी अभी तो, लेकिन यह कि भल्ले इसमें बहुत अच्छे से हो गए थे। और यहाँ पे जी मैंने अपना सामान शामान पैक कर लिया जो हम लोगों ने halfmoon beach पे लेकर जाना था। एक्चुअली हमने वहाँ पे जाके बारबेक्यू करना था और साथ में दही भल्ले थे, बिरयानी थी। और यहाँ पे मैं तैयार हो गई थी। अबाया तो मस्ट ही है यहाँ पे, अगर आपकी वो तो ऑप्शनल तो नहीं कह सकते, लेकिन खैर यहाँ पे जैसा देश वैसा बेस होना चाहिए, वरना अजीब ही लगता है अगर आप बिना अबाया के जाओ।
तो अच्छा लगता है, इसमें से इतनी कोई पाबंदी नहीं है कि पहनो ना पहनो, लेकिन नहीं, जैसा देश वैसा बेस। मुझे यहाँ पे बाइक के साथ ही निकलना अच्छा लगता है और मैंने कोट साथ ले लिया था क्योंकि मौसम का कोई पता नहीं था। मुझे तो ये नहीं पता था कि बाहर ठंडा और वैसे भी बीच पे जाना था तो हो सकता है वहाँ पे रात हो जाए, हो क्या सकता है यकीनन हो ही जाती है रात, लेकिन रात को फिर थोड़ा ठंडा लगे इसलिए मैंने कोट साथ रख लिया था। और यहाँ पे हम अपनी जो हमारा लोकेशन थी हम वहाँ को निकल पड़े थे और रास्ते में इतना मज़े का व्यू लग रहा था, इतना अच्छा मौसम था, हवा भी चल रही थी, धूप भी था, धूप भी थी, तो ये था कि बहुत ही अच्छे का बहुत अच्छा मौसम था। तो इतना मज़े का व्यू लग रहा था और इतना लंबा रोड ट्रिप था कि मुझे बहुत ही मज़ा आया। हम लोग गए थे घर से असर की नमाज़ पढ़ के निकल पड़े थे और हम लोग तकरीबन सवा चार एक घंटा लगा था हमें halfmoon beach जाते जाते। तो ये था कि रास्ते में इतना ज़्यादा इंजॉय किया, सॉन्ग लगा लिए और यहाँ वैसे बाहर व्यू देखते रहे और इतना अच्छा मौसम था। विंडो मैंने गाड़ी की खोल ली थी, हल्की हल्की हवा भी थी, धूप भी थी, बहुत अच्छा मौसम था। यहाँ पे हम अपनी लोकेशन पे पहुँच गए थे, अपना हट भी हम लोगों को हमने सर्च कर लिया था और हमें शुक्र है अल्लाह का साफ़ सुथरा हट मिल गया था। फिर हमने यहाँ पे जी थोड़ी सी तस्वीरें तस्वीरें बनाई, थोड़ा व्यू को एंजॉय किया और बहुत ही मज़े का व्यू आ रहा था कि एक सा, साथ में सनलाइट थी और साथ में पिक्चर्स आप ले रहे थे, बहुत मज़ा आ रहा था। फैमिली, एक और फैमिली हमारे साथ थी तो हमने फिर खूब इंजॉय किया यहाँ पे। यहाँ पे घूमने फिरने के लिए या तो beach होता है या आप समंदर वगैरह या शॉपिंग मॉल पे चले जाओ, यही आपकी एक्टिविटीज़ होती हैं और same day same same days ही लगते हैं, यानी सेम रूटीन्स ही लगती है। सऊदी अरेबिया में कोई ज़्यादा एक्टिविटीज़ नहीं होती, लेकिन यह कि सुकून है, आप आराम से, आपके कानों को सुकून है, आपके दिल को सुकून है, हर तरह का शोर शराबे से सुकून है। तो और सबसे बड़ा सुकून ये होता है कि आप अपने मियाँ के पास होते हो, ये सबसे बड़ी नेमत होती है। इसका जितना शुक्र अदा करो उतना ही कम है। और जी ये हमारा था खाना, ये दही भल्ले थे और ये चटनियाँ वगैरह थी, इसमें वो जो ग्रीन चटनी मैंने बनाई थी लास्ट वीडियो में मैंने शेयर भी की थी, वो थी, साथ में इमली आलू बुखारे की चटनी, साथ दही भल्ले, बिरयानी और साथ में बारबेक्यू था और साथ में खुबस वगैरह थे। ये जी रात हो गई और हम बाद में निकल पड़े थे जी। गाड़ी में एक राउंड लगाया पार्क का, जो कि बहुत ही मज़े का लग रहा था। और रात को भी बहुत रात हो गई थी, लेकिन ये था कि दिल ही नहीं कर रहा था उठने को और पता ही नहीं चला कैसे रात हो गई। अभी हम निकले भी यानी तीन सवा तीन बजे घर से निकले थे, चार बजे वहाँ पे पहुँचे, तब ये था कि थोड़ा दिन दिन था लेकिन इतना नहीं था, लेकिन खाते खाते बस रात हो गई, हम बैठे रहे और बहुत इंजॉय किया। फिर हम लोगों को रास्ते में जी याद आया आइसक्रीम खानी है, फिर आइसक्रीम खाई और आइसक्रीम खाते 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 हम घर आ गए। ये वाली आइसक्रीम खाई थी, जो यहाँ सऊदीया में रहते हैं उनको तो माल पता होएगा यहाँ की ये वाली आइसक्रीम का।
तो खैर मुझे पहले मैकडॉनल्ड की आइसक्रीम बहुत अच्छी लगती थी, मैं वो एक रियाल वाली कोन बहुत शौक़ से खाती थी, लेकिन अब पता नहीं क्यों मेरा दिल ही नहीं करता, मैं उसको छोड़ गई हूँ खाना। काफ़ी टाइम हो गया, अब दिल ही नहीं करता उसको खाने को, ना ही मेरा कुछ इतना कोई। और मैं मैकडॉनल्ड की कोई चीज़ इतनी शौक़ से नहीं खाती थी, सिर्फ आइसक्रीम थी। लेकिन
और ये वाली आइसक्रीम फिर हमने रास्ते में जाते हुए इंजॉय की। ये खाते खाते हम लोग अपने रास्ते अपने घर की तरफ निकल पड़े थे। ये हमारा वीकेंड की एक रूटीन थी जो हम लोगों ने गेट टुगेदर किया और अच्छे से बैठे, बातें शातें की और इंजॉय किया। अगर आप लोगों आप लोग भी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को ये वीडियो।
अपने वीकेंड को आप लोगों ने कैसे स्पेंड किया। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को लाइक कर दे ताकि लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आप तक पहुंच सके। अपना और अपने प्यारों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। और आप लोगों को पता चल गया होगा कि मुझे इतना ज़्यादा मेरा गला ख़राब है और मुझे ज़ुकाम हुआ हुआ है, इतनी ज़्यादा इतना ज़्यादा ज़ुकाम हुआ हुआ है, पता नहीं क्यों, लेकिन काफ़ी दिनों से ठीक ही नहीं हो रहा। बहुत मेडिसिन भी खाई है, इसकी वजह से मेरी वीडियो भी लेट हो रही है कि चलो मेरे मेरी मेरी आवाज़ बिल्कुल ठीक हो जाए तो मैं वॉइस ओवर करूँ, लेकिन खैर पता नहीं अब ये कब ठीक होगा। खैर मैं आप लोगों के साथ आगे अपनी थोड़ी पिक्चर्स भी शेयर करूँगी, आप लोग वो भी देखिएगा और बताइएगा कि कैसी लगी। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना अपने प्यारों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।